इस time to learn everything में आप सबका स्वागत है बच्चों अगर आपने हमें like share और subscribe नहीं किया तो like share और subscribe कीजिए Thank you बच्चों for liking, sharing and subscribing us आज हम पार्ट फसलों के तेवार के प्रशन उत्तर करेंगे मोस्म का अंदाज प्रशन संख्या 1 खिचडी में इसन जाड़ा हम पहले कबबव ना देखनी यहां तुम खिचडी से क्या मतलब निकाल रही हो उत्तर यहां खिचडी से मतलब मकर सक्रांती से है उत्तर भारत में मकर सक्रांती को ही खिचडी भी कहते है परशन संख्या 2 क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सूरज बिल्कुल ही ना निकले अगर ऐसा हो तो सोचो अपने सातियों के साथ बातचीत करके लिखो अगर सूरज ना निकले तो क्या होगा उत्ता है अगर सूरज ना निकले तो चारो और अंधिरा रहेगा और ठंड भी अधिक हो जाएगी संपू प्रिष्थ्विक ही निश्ठ हो जाएक दिन। इसका क्या आर्थ हुआ? आज ये लोग क्या उठेंगे नहीं? जा भाग के देख कर के पत्ता आईल की ना इन वाकियों को अपने घर की भाशा में लिखो इसका उत्तर है बच्चों जा भाग कर देख केले के पत्ते आये या नहीं भारत तेरे रंग अनेक प्रश एक विवित्ता हमारी देश की पहचान है हमारे देश में कहते हैं विवित्ता में यह एकता है अनेकता में एकता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी फसलों का तेवार हमारे देश के विविद रंग रूपों का एक एक उधारन है नीचे विवित्ता के कुछ और उधारन दिये गए हैं पांच-पांच बच्चों का समू एक-एक उधारन ले और उस पर जानकारी कठी करें जानकारी चित्र, फोटोग्राफ, कानी, कविता, सूशना, प्रक, सामगरी के रूप में हो सकती है हर समू इस जानकारी को कक्षा में प्रस्तूत करें बाशा, कपड़े, नया वर्ष, भोजन, लोक, कला और लोक, संगीत इनके विशे में बच्चों आपको जानकारी इकठी करनी है पाच-पाच बच्चों की एक टोली बनाईए और किसी भी माध्यम से जानकारी कठी आप कर सकते हैं चाहिए वो फोटोग्राफी हो, चित्र संकलन हो, कहानी हो, कविता हो या कोई और सामगरी उत्तर भारत, भारत में हर जगे पर विभिन भाशाएं बोली जाती है भारत में थोड़ी थोड़ी दूरी पर बोली बदल जाती है लेकिन राश्ट भाशा के रूपे सारे भारत में हिंदी का ही प्रयोग किया जाते है लेकिन इत्ती विवित्ता होने पर भी हम एक जगे एक हैं वो कहा है हम सब की राष्ट भासा क्या है हिंदी कपड़े भारत में विभिन परांतों में आलग अलग अलग तरह के कपड़े पहने जाते हैं है प्रांत य Eğer यह पर निज के अपनी विशे श भूश्य है निया वर्स भारत में आलग अलग अलग राजियों में यह 불बिन तरह से बनाया कुछ एक स्पेसिलिटटी होती हैं खास खाद्य पदार्थ और खास भोजन होते हैं हर कि जैसे हमारे उत्राखन की बाल राश्तान का दालबाटी चूर्मा इस स्पेशल न लोक संगीत भारत के सभी राज्यों के अलग अलग लोक संगीत है लगबग हर राज्ये का अपना एक लोक निर्थ लोक संगीत लोक कला है अगला प्रेशन संक्या दो तुम्हें कौन सा तेवार सबसे अच्छा लगता है और क्यों इस दिन तुमाई दिन चरिया क्या होती है बच्चों आपको जो भी तेवार सबसे अच्छा लगता है आप उसके विशे में लिख सकते है मुझे जो तेवार अच्छा लगता है मैंने उसके विसे मैं आपको जानकारी दी है हम होली का तेवार सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इस दिन चारों और रंग ही रंग देखने को मिलते हैं ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया ही रंग भी रंग हो गई इस दिन हम सुबे से जोज सता उत्सा से भरे रहते हैं गुजिया का तेवार गुजिया इस तेवार की मुख्य मिठाई है लोग बड़े आनन से खाते हैं और इस तेवार की मुख्य मिठाई के बच्चों गुजिया गुजिया तो आपको भी पसंद होगी लगवख लगवख सभी को गुजिया बहुत पसंद होती ही, होली खेलने की बार गुजिया खाते हैं अन्य के बारे में फसल के तेवार का तिलका बहुत महत्य होता है, तिलका किन-Kिन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है, पता करो बच्चों फसलों के तेवार में तिल का भी अपना एक महतपूर्ण इस्थान है और किन किस रूप में तिल का हम इस्तेमाल करते हैं ये पता करके लिखना है तिल से विविन प्रकार के पक्वान तथा मिठाईयां बनाई जाती है अनेक तरे के पक्वान और तरे तरे की मिठाईयां बनती है जैसे तिल के लड़ू इससे तेल भी बनता है और तिल से तेल भी निकाला जाता है पैसन संक्याखा तुम जानती हो कि तिल से तेल बनता है और किन चीजों से तेल बनता है और कैसे हो सके तो तेल की दुगान में जाकर पूछो बच्चो तिल से तेल निकलता है यह तो आपको बताई दिया गया है और कौन कौन से अन है जिन से की तेल निकल सकता है इसका उतर तेल की दुगान पर जाकर आपको मिल सकता है और माता जी भी बता देंगी आप उनसे भी पूछ सकते हैं उत्तर तिल के अत्रिक, नारियल, सरसो, आमला, मुंगफली, बादाम और फूलों से तेल बनता है कौन से फूल जैसे सूरज मुकी का फूल, सूरज मुकी के जो बीज होते हैं उनसे तेल बनता है